ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली छब्बीस दस दो हज़ार तेईस। मीठे बच्चे, अभी घोर अंधियारा भयानक रात पूरी हो रही है। तुम्हें दिन में चलना है। यह ब्रह्मा के बेहद दिन और रात की ही कहानी है। प्रश्न, सेकंड में जीवन मुक्ति प्राप्त करने व हीरे तुल्य जीवन बनाने का आधार क्या है? उत्तर, सच्ची गीता, जो श्रीमद् भगवान वाच है। बाप तुम्हें सम्मुख जो डायरेक्शन दे रहे हैं, यह सच्ची गीता है, जिससे तुम्हें सेकंड में जीवन मुक्ति पद की प्राप्ति होती है। तुम हीरे तुल्य बनते हो। प्रश्न, स्वर्ग के घनेरे सुख किस पुरुषार्थ के आधार से मिलते हैं? उत्तर, रोज की पढ़ाई और योग से स्वर्ग के घनेरे सुख मिल जाएंगे, इसलिए पढ़ाई में कभी थकना नहीं। बाप टीचर बनकर पढ़ा रहे हैं तो तुम अच्छे मार्क्स से पास होने का पुरुषार्थ करो। इसमें आशीर्वाद व कृपा की बात नहीं है। गीत, रात के राही थक मत जाना। ओम शांति। अभी यह गीत तुम बच्चों ने नहीं बनवाए हैं, यह तो मैं फिल्म वालों ने बैड बनवाए हैं। अर्थ तो कुछ भी समझते नहीं, हर एक बात का यथार्थ अर्थ न जानने से अनर्थ हो जाता है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, अब तुम बच्चों को श्रीमत मिली हुई है। भगवान को ही भक्त नहीं जानते तो उन भक्तों की सदगति कैसे हो सकती। दूसरी पॉइंट, बेहद का दिन सतयुग त्रेता और रात द्वापर कलयुग, आधा आधा चाहिए ना। दिन की आयु भी पच्चीस वर्ष है। तीसरी पॉइंट, बाप बैठ समझाते हैं। पहली पहली मुख्य बात है गीता को खंडन करने की। कहते हैं श्रीमद् भगवत गीता, गीता का पति है भगवान, ना कि कोई मनुष्य। ब्रह्मा विष्णु शंकर को देवता कहा जाता है। चौथी पॉइंट, भारतवासियों का धर्मशास्त्र एक सतयुगी देवी देवता धर्म का शास्त्र है एक, उनको श्रीमद् भगवत गीता कहा जाता है। श्री कृष्ण की आत्मा अब चौरासी जन्म पूरे करती है। पांचवी पॉइंट, श्री कृष्ण तो देवी गुणों वाला मनुष्य था, वह चौरासी जन्म पूरे कर अब अंतिम जन्म में है। छठवीं पॉइंट, मुख है ही शिवाय नमः, जो उसकी महिमा है वह ब्रह्मा विष्णु शंकर के लिए नहीं गा सकेंगे। सातवीं पॉइंट, अभी बाबा तुम्हारी कितनी विशाल बुद्धि बनाते हैं, परंतु कोई तो शिव बाबा को याद भी नहीं कर सकते।
बेहद का बाप बेहद स्वर्ग का वर्षा देते हैं। आठवीं पॉइंट, फिर भी पद तो ऊंचा लेना चाहिए ना। पढ़ाई छोड़ दी तो माता पिता कहेंगे तुम तो लायक नहीं हो। बाप से स्वर्ग का वर्षा लेते लेते कई बच्चे थक जाते हैं। चलते चलते माया वार कर देती है तो लौट आते हैं। नौवीं पॉइंट, तुमको पुरुषार्थ कर सोलह कला संपूर्ण बनना है। अभी तो तुम्हारे में कोई कला कोई गुण नहीं। गाते भी हैं मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। दसवीं पॉइंट, बाबा तो पुरुषार्थ कराएंगे ना। हर एक के पुरुषार्थ करने से समझ में आता है यह राजा रानी बनेंगे व अच्छी साहूकार प्रजा में जाएंगे। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, पढ़ाई में थकना नहीं है। ऊंच ते ऊंच पढ़ाई रोज पढ़नी और पढ़ानी है। दूसरी पॉइंट, विहंग मार्ग की सर्विस करने की युक्तियां निकालनी है। योग में रह बाप से ताकत लेनी है। कृपा आशीर्वाद मांगनी नहीं है। वरदान है आज का। वरदानों की दिव्य पालना द्वारा सहज और श्रेष्ठ जीवन का अनुभव करने वाले सदा खुशनसीब भव। बाप दादा संगम युग पर सभी बच्चों की तीन संबंधों से पालना करते हैं। बाप के संबंध से वर्षे की स्मृति द्वारा पालना, शिक्षक के बंधन से पढ़ाई की पालना और सदगुरु के संबंध से वरदानों की अनुभूति की पालना। एक ही समय पर सबको मिल रही है। इसी दिव्य पालना द्वारा सहज और श्रेष्ठ जीवन का अनुभव करते रहो। मेहनत और मुश्किल शब्द भी समाप्त हो जाएं तब कहेंगे खुश नसीब। स्लोगन है आज का, बाप के साथ साथ सर्व आत्माओं के स्नेही बनना ही सच्ची सद्भावना है। ओम शांति।